दोस्तों, आज हम आपको एक बिल्ली के बारे में बताने वाले हैं जिसको देखकर आपकी आंखें हैरान रह जाएंगी और आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि एक बिल्ली ऐसी भी हो सकती है और ऐसा भी कर सकती है। अगर आपने अभी तक आज की इस video को लाइक नहीं किया है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसी वजह से चलिए देखते हैं video. एक बार एक खातून थी, उसके शौहर के इंतकाल के बाद उसके ससुराल वालों ने धक्के मारकर उसे निकाल दिया और कहा कि तुम अब हमारी जिम्मेदारी नहीं हो, अपना बोझ उठाओ और यहाँ से निकलती बनो। जब हमारा बेटा ही नहीं रहा तो हम तुम्हें क्यों रखे। दोस्तों, उसकी दो बेटियां थी। अगर बेटे होते तो ससुराल वाले ज़रूर उसे गले लगा लेते कि ये हमारे वारिस है, लेकिन बेटियों को कबूल कहाँ किया जाता है, इसीलिए उस औरत को घर से निकाल दिया गया। इसके बाद वो औरत अपने मायके यानी कि अपने माँ बाप के घर चली गई। उसके घर वाले भी कोई मोहब्बत करने वाले नहीं थे, बल्कि भाई के ऊपर तो घर का सारा बोझ था। तो ऐसे में जाहिर सी बात है कि जब भाई की शादी हो जाती है तो भाभियों का राज हो जाता है। उसके बाद फिर माँ बाप का कोई भी रोल नहीं रहता है। बूढ़े माँ बाप अपनी बेटी को रोज़ देखते थे कि उनकी बेटी कितनी बेइज्जती सहकर रह रही है और उसकी भाभी उसको नौकरानी बनाकर रखती थी। ये औरत जो कि हमेशा रोती रहती थी, लेकिन जानवरों पर रहम किया करती थी। एक दिन उसकी भाभी ने उसे बाजार से कुछ सामान लाने के लिए भेजा और जब वो सामान लेने जा रही थी तो रास्ते में उसे एक जख्मी बिल्ली नजर आई। उसकी एक टांग टूट चुकी थी। उसने बिल्ली को उठा लिया और वापसी में अपने घर ले आई और उसके बाद अपने बच्चों से कहा कि देखो बेटा, ये बिल्ली मुझे मिली है, ये बहुत जख्मी है और दर्द में है, चलो हम इसका ख्याल करते हैं, इसकी मरहम पट्टी करते हैं। तो माँ बेटियों ने मिलकर बिल्ली का बहुत ख्याल रखा, उसको खाने पीने का सारा सामान दिया, उसके जख्म को सही किया, यहाँ तक कि दो महीने बाद उसकी टांग बिल्कुल सही हो गई। लेकिन उसके बावजूद भी उस बिल्ली को उस घर में रखना इतना आसान नहीं था। रोज भाभी के ताने सहने पड़ते थे, रोज भाई आकर उसे डांटता था कि तुम्हारी वजह से पूरे घर का माहौल खराब है, तू तो हमारे सर पर पहले से ही सवार थी और अब इस जख्मी बिल्ली को लाकर हमारे सर पर बिठा दिया है। यह हमारे हिस्से का खाना खाती है, दूध पी जाती है और तुम कब तक हमारे लिए मुसीबत बनकर रहोगी। इसके बाद दिन गुजरते गए। एक दिन उसके भाई का बच्चा छत से गिर पड़ा और पूरी बस्ती में शोर हो गया। तो ऐसे में भाभी को तो मौका मिल गया था। उसने फौरन अपने शौहर से कहा कि तुम्हारी बहन की वजह से ये सब हुआ है, ये जो बिल्ली लेकर आई है ना, उसी बिल्ली के चक्कर में मेरा बच्चा छत पर गया था और वहां से गिर गया। इसके बाद उसकी भाभी कहने लगी, इन सबको अभी के अभी यहां से बाहर निकाल दो वरना देखना। तो ऐसे में अब उस बेवा औरत पर आफत आ चुकी थी। भाई ने कहा, देखो बहन, अब तुम्हारी वजह से हम बहुत अजाब में मुब्तला है, मेरे बीवी बच्चे परेशान हो चुके हैं, बूढ़े माँ बाप को पालूं या तुम्हें पालूं, या तुम्हारे बच्चे, या फिर उस फालतू के बोझ यानी कि उस बिल्ली को पालूं जो तुम लेकर आई हो, उसके खाने पीने का इंतजाम करो। अब तो उसकी वजह से मेरे बच्चे के साथ ऐसा मामला हो गया है कि वो मरते मरते बचा है। तुम यहां से चली जाओ, अपना इंतजाम कहीं और करो, अब मैं तुम्हारी जिम्मेदारी और नहीं उठा सकता। अब ऐसे में क्योंकि माँ बाप में वो ताकत नहीं थी कि वो अपने कमजोर बच्चों के लिए लड़ सके, अपनी बेटी के लिए वो किसी के सामने खड़े हो सके। बेवा होना या तलाकशुदा होना कोई जुर्म नहीं है, ये कोई बीमारी नहीं है कि जिसकी वजह से औरत को धुतकारा जाता है। क्यों घर वाले सपोर्ट नहीं करते हैं? क्यों बेवा या तलाकशुदा को बोझ समझा जाता है? और दोस्तों, islam में कहा गया है, जैसा कि हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने मुश्किल वक्त में अपनी तलाक याफ्ता बेटी या बेवा बेटी को संभाला तो वो मेरे साथ ऐसे होगा कि जैसे दो उंगलियां बराबर होती है। लेकिन दोस्तों, वो जाहिल लोग इस बात को नहीं समझते थे। वो वालिदैन रोते पीटते रहे कि उनकी बेटी के साथ इतना बुरा सुलूक हो रहा है, नौकरानी बनाकर उसको रखा हुआ है। लेकिन उन्होंने एक लफ्ज़ भी ना कहा और यूं बेटी अपने माँ बाप को खामोशी से देखती हुई वहां से चली गई। वो औरत जाकर मेहनत मजदूरी करने लगी। उसको कहीं एक छोटी सी झोपड़ी मिल गई। किसी ने एहसान करके उसको एक कमरा दे दिया और वो वहां रहने लगी और लोगों के घरों में कामकाज करके अपना घर चलाने लगी। दोस्तों, उसके शौहर ने मरने से पहले अपने करीबी दोस्त के साथ एक एहसान किया था कि जब उसका दोस्त बहुत मुश्किल में था, सख्त परेशान था, तो उसने उसको दस हजार दिनार दिए थे और कहा था कि ऐ मेरे दोस्त, तुम इसे रख लो और अपना काम चलाओ। और ऐसे में जब उसे पता चला कि मेरे दोस्त का इंतकाल हो गया है, तो उसने सोचा कि मेरे दोस्त ने मुझे बड़े मुश्किल के वक्त में मुझे दस हजार दिनार दिए थे, अब मेरा फ़र्ज़ बनता है कि मैं उसके दस हजार दिनार उसकी बेवा को वापस कर दूं ताकि वो इस मुश्किल परेशानी से बाहर आ सके। उसके बाद वो आदमी ससुराल आया और कहा कि मुझे बहुत अफसोस हुआ, मेरा दोस्त दुनिया से जा चुका है, मैं उस वक्त इस मुल्क में नहीं था, भाभी कहाँ है, मुझे उनसे कुछ बातें करनी है। तो उन्होंने कहा कि वो तो यहाँ नहीं है, अपने मायके जा चुके हैं। उसने मायके का पता मालूम किया और वहां पहुंच गया और कहा कि फला औरत यहीं रहती है। भाई तो घर पर नहीं था, लेकिन वही तेज तर्रार भाभी कहने लगी कि बस अब क्या ही बताएं, बोझ बनकर बैठी हुई थी, अब खुद ही न जाने एक दिन कहाँ चली गई, हमें तो उसके बारे में कुछ नहीं पता है। तो ऐसे में अब वो परेशान होने लगा कि उस औरत की मदद कैसे करूं। जैसे ही वो घर से बाहर निकला तो वहां बिल्ली जो कि घर के बाहर मौजूद थी, बिल्ली उस आदमी की टांगों से लिपट गई। दोस्त ने देखा कि ये कौन बिल्ली है और मुझे इतना प्यार क्यों कर रही है। वो समझ गया कि ये जरूर कुछ ना कुछ मुझे बताना चाहती है। बिल्ली आगे चलने लगी तो दोस्त उसके पीछे पीछे चलने लगा, यहां तक कि वो उस झोपड़ी तक पहुंच गई जहां पर वो बेवा औरत रहती थी। आदमी ने दरवाजा खटखटाया। औरत ने पूछा कि कौन है। आदमी ने कहा कि मैं आपके शौहर का दोस्त हूं, बहुत दूर से आया हूं, कुछ जरूरी बात करनी है आपके शौहर के हवाले से। उस औरत ने जब उसे घर में बुला लिया तो वो कहने लगा कि बहन, आपके शौहर ने यानी कि मेरे दोस्त ने मेरे ऊपर एक बहुत बड़ा एहसान किया था और ऐसे में अब मैं अपने शहर का बहुत अमीर इंसान बन चुका हूं, लेकिन वो जो दस हजार दिनार आपके शौहर ने मुझे दिए थे वो मैं लौटाने आया हूं। उसके अलावा भी मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं। मैं जानता हूं कि आपका कोई सहारा नहीं है, आपको सबने घरों से निकाल दिया है। आपसे मैं बस यही कहता हूं कि आप मेरे घर चलिए, मेरे बीवी बच्चे हैं, मेरे माँ बाप हैं और आपको मैं इस दुनिया में इस तरह से अकेला नहीं छोड़ सकता हूं।
आप मेरे घर चले, मेरे घर का हिस्सा बनकर मेरे साथ रहे। मेरे दोस्त ने मुझ पर उस वक्त एहसान किया था जब मैं गुर्बत की ज़िंदगी गुजार रहा था, और आज उसी दोस्त की वजह से मैं इस काबिल खड़ा हुआ हूँ। तो आप ही बताइए कि क्या ऐसे वक्त में मैं उसकी बीवी को ऐसे छोड़ सकता हूँ? आप हमारे घर चले और अब आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। वो बिल्ली जो कि वहीं खड़ी थी और ऐसा लग रहा था कि जैसे वो मुस्कुरा रही हो और कह रही हो कि तुमने मुझे एक बार घर दिया था तो अल्लाह ने तुम्हें कैसे नवाज दिया है, इज्जत की ज़िंदगी दे दी है। तो दोस्तों, आपने देखा कि एक बिल्ली को घर के बदले अल्लाह ने उसे कितना बड़ा घर दे दिया। इसी वजह से दोस्तों, आप भी जानवरों की मदद किया करें। क्या पता किस जानवर की दुआ से अल्लाह आपको भी आपके गुनाहों से माफ़ कर दे और इसके बदले में आपको भी पैसे और दौलत से मालामाल कर दे। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन।